हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का इलेक्ट्रोनेक स्टडी यूट्यूब चैनल पर नमस्कार आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके बीटी सी एडिया लेड थार्ड सेमेस्टर से जो गडित को लेकर के हमने सिलावा साब को पूरा से शुरू किया है तो उसमें ये है आपका भाग संख्या तीन तीसरा पार्ट है आपका और जिसमें आज हम बात करने वाले हैं अनुपात के प्रकार को लेकर की आप लोगों को मैं बता दू कि इसके पहले का जो टॉपिक रहा है अनुपात और समानुपात रिशियो एंड प्रपोर्चन विद क्वेशन जो भी थे साथ में आपके जो प्रिविएस एर क्वेशन थे उनको भी लेकर के हम बात कर चुके हैं गडित डियलेट थर्ड समेस्टर नाम की प्लेलिस्ट बनी हुई है वहाँ पर जा करके आप उन दो वीडियोज को देख सकते हैं जो इसके पहले मैंने बताए हैं यह आपका भाग सिंख्या तीन है और आपको मैं बता दू संस्क्रित और मैथमेटिक्स पुरी तरीके से आपका electronic study पर complete करवाया जाएगा बाकी चीचे आपकी जो मिन में टॉपिक्स वही चलेंगे और rest of the topics के लिए आप an academy जरूर जोईन करें link आपको description में मिल जाएगी समावेश्य शिक्षा के काफी parts मैंने वहाँ पर upload कर दिये हैं जो आपका paper 2 है paper 1 के लगभग 20 वीडियोज हो चुके हैं paper 2 के लगभग 10 या 12 और बाके जो computer है उसके भी लगभग 12 चौदा वीडियोज वहाँ पर हो चुके हैं तो आप लोग जाकर के वहाँ पर join करें उसको भी देखें अनुपात के प्रकार देखें बात ये हैं यहाँ पर आपका theoretical चीजे भी पूछी जाती हैं आपके syllabus में चीजे दी हुई है तो हम एक एक करके सबको complete करते चलेंगी दोस्तों पहला जो प्रकार इसमें लिखा हुआ है अनुलोम अनुपात यानि की direct ratio क्या होता है द्यान दीजीगा तो इसको सबसे पहले यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि आप define कर पाओ at least की वो चीज होती क्या है ठीक है आप उसको बता पाओ तो यहाँ पर दोस्तों जब आप बात करते हो जो है एक अनुलोम अनुपात को ले करके तो एक राश्य के बढ़ने पर दूसरा भी अगर बढ़ रहा होता है ध्यान दूजीएगा कहने का मतलब है आपके एक quantity बढ़ेगी तो दूसरा भी बढ़ेगा और एक के घटाने पर अगर दूसरा भी घटे ठीक है तो ऐसे में क्या होता है वो आपका direct ratio होता है मानुपात पढ़े हो ना directly proportional to जिसको बोलते हो आप ठीक है मालीची A जो है वो directly proportional है B के तो यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि अगर A में कोई भी increment देखने को मिल रहा है तो B में भी increment देखने को मिलेगा ठीक है सेम टाइम पर अगर A में decrement देखने को मिल रहा है मतलब कमी हो रही है तो B में भी कमी देखने को मिलेगी यही आपका अनुलोम अनुपात कहता है एक example ले लेते हैं और उससे समझ लेते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है जैसे आप जानते हो चाल बराबर दूरी बटे समय होता है S equal to D by T आप लिखते हो तो इसको और क्या लिख सकते हो भाई तेरिया गुला कर दीजिए इसको जो है S का T से multiply हो जाएगा D का 1 से multiply हो जाएगा तो D is equal to कितना जाएगा आपका S T या S cross T D क्या है आपकी दोस्तों दूरी है S आपका जो है स्पीड है चाल है और T आपका जो है वो समय है यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि अगर आप दूरी को ध्यान दीजेगा अगर आपने मा लिजे चाल को यहाँ पर यह ले लिजे अगर आप चाल को बढ़ाया तो दूरी भी बढ़ेगी या अगर आप दूरी को बढ़ा रहे हैं और अगर आप चाल को घटा रहे हैं तो दूरी भी घटेगी ठीक है यह कहने का मतलब है जब आपको लेकर के बात किजा अनोलो मनुपात को तो आप चाल बराबर दूरी समय कर दीजिएगा और वहां से आप इसको डिफाइन कर दीजिएगा क्योंकि यहां पर जो डी है वो डिर्क्ली प्रपोर्पोर्शनल किसके है स्पीड के चाल के उमुई घरते हैं यह चीज आपको समझ में आया होगी दो चीजे होती है पहले हम प्रतिलोम पढ़ लेते हैं फिर आपको हम समझा देंगे आपका क्लियर हो जाएगा फिर आप बोलोगी नहीं कभी कि आपका यह प्रतिलोम अनुलोम मतलब क्या है समानुप और अगर आप समय को बढ़ा रहे हो तो चाल घटेगी कहने का मतलब यह है रिवर्स या इनवर्स जो है रेशियो में क्या होता है आप किसी एक राशी को अगर आप बढ़ा रहे हैं उसमें कुछ ऐसे देखने को मिलता है जी हाँ यह क्या है और एक यह होता है दो चीजे हो में इसमें अगर ए बढ़ रहा है तो भी कम होगा अगर ए घट रहा है तो भी ज़्यादा होगा सेम टाइम अगर आप इसकी बात करो दूसरे वाले की तो इसमें अगर ए बढ़ेगा तो भी भी बढ़ेगा और अगर ए घटेगा तो भी घटेगा यही आपका होता है इनवर् बात करें यहां पर दूसरा तीसरा टाइप फे वो लिखा हूओ आपका बदेहां दियाओं देगा अनुपात क्या होता है इसके बारे में बात कर लेते हैं कि यह कि कंपॉण्ड रश्यो क्या होता है definition पढ़ते हैं कि दो या दो से अधिक अनुपातों के प्रथम पदों का गुड़न फल ध्यान दीजेगा जो first steps है उनको आप multiply कर दीजे और दुतिय पदों का गुड़न फल यह निकि जो second steps हो है उनको multiply कर दीजे ऐसे में जो answer आपको या ऐसे में जो अनुपात देखने को मिलता है वो आपका मिस्टरित अनुपात होता है यह compound ratio होता है एक example से समझ लेते हैं यहाँ पर देखिए 3 is to 1, 1 is to 2, 4 is to 3 लिखा हुआ है ठीक है भे मैंने ही बोलना कि प्रथम पदों का गुड़न फल और दोतिये पदों का गुड़न फल आफ कर दीजिए तो आप यहाँ पर दो भी ले सकते हैं देखिए मिस्टरित में आप दो भी ले सकते हैं दो से ज़्यादा अनुपात वालों में ले सकते हैं नहाँ पर तीन अनुपात का ले लिया है 3 is to 1, 1 is to 2 और 4 is to 3 अब इसमें 3 is to 1 में पर्थम पद गया है 3 1 is to 2 में पर्थम पद क्या है 1 और 4 is to 3 में पर्थम पद क्या है 4 आप इन तीनों को गड़ा कर लीजिए वही तो किया है आपे देखे 3 into 1 into 4 पर्थम पद में 3 is to 1 में दूसरा पद क्या है 1 1 is to 2 में दूसरा पद क्या है 2 और 4 is to 3 में दूसरा पद क्या है 3 यहाँ पर होगी गुड़ा कर लिया है 1 is to 2 is to 3 कोई दिक्कत इसमें होपस हो कि आपको हुई नहीं होगी इतने में तो चारते यह 12 हो जाएगा और दो यह 6 हो जाएगा तो 12 इस टो 6 आएगा इसको आप 6 कर नम 6 और 6 दुनी 12 यानिकि 2 इस टू 1 आपका रेशियो आजाएगा दोस्तों यह होता है अपका मिंस्टरित अनुपात जब आप कंपाउंड रेशियो की बात करते हो ठीक है आगे देख लेते हैं इसमें यह आपका आधानुपात लिखा हुआ है चौथा जो प्रकार है वो है आधानुपात आधानुपात का मतलब है सब डिप्लिकेट रेशियो क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं हम धोला सा sub-duplicate ratio किसी अनुपाद के प्रतेक पदगे वर्गमूलों में जो अनुपाद होता है जी हाँ आप क्या करते हो आधाई अनुपाद वर्गमूलों में जो अनुपाद देखने को मिलता है वो आपका क्या होता है आधा अनुपाद जैसे मैंने बोला 9 आनुपाथ 6 जो सारी 16 अब 9 आनुपाथ 16 का आप 10 आनुपाथ निकालेंगे तो मैंने बोला वर्गमूलों में जो आनुपाथ होता है 9 का वर्गमूल क्याएगा 3 16 का क्या हैगा 4 आएगा अब कुछ भी ले लीजिये आप 16 इस टू कोई भी ले लिजे आप 25 ले लिजे तो यह कितना हो जाएगा आपका 4 इस टू 5 पच्छेस हो गया चारचोग 16 हो गया ऐसे ही अगर आप मालीजे 4 इस टू क्या ले रहे हो 9 यह कितना हो जाएगा टू इस टू 3 यह अनुपाद निकल कर क्याएगा दो दू निचार और तिन तिरिक का 9 ऐसे आप बता सकते हो कि आधा अनुपाद क्या होता है यानि कि सब डिप्लिकेट रेशियो क्या होते हैं ग्रूंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए सवाल आपको देखने को मिलेगा तो आप एजली कर सकते हो नहीं दोस्तों यहां पर अनकाडमी की कुछ चीजे है जो है जिन जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूँ आप लोग Google Play Store से यान Academy application डाउनलोड करेंगी उसके बाद बाकी जो आपके courses उनको देखने के लिए उसके बाद आप महेश मिस्रा से search educator में वहाँ पर search करेंगी 22-23 MB की file होती है केवल ठीक है महेश मिस्रा मेरे नाम से search करेंगी तो मेरी profile दिख जाएगी जैसे आप YouTube पर चैनल को subscribe करते हो red bell icon दबाते हो वहाँ पर केवल follow करना है मुझे यहाँ पर देखे follow की button ऐसे कुछ लिख करके आएगा मेरा profile में ऐसे दिखेगी follow करना है जब आप follow कर लेंगे तो जो भी video relations में upload करूँगा उसकी notification आपको मिलती रहेगी तो आप लोग ज़रूर जोइन करें academy बाकी courses आपके वहीं पर चल रहे हैं बहुत तेजी से मैं वहाँ पर पढ़ा रहा हूँ तो मिस्स न करिए लास्ट टाइम रस्ट को आवाइड करिए जी हाँ लास्ट टाइम रस्ट को आवाइड करिए और पढ़ते रहिए academy से भी और यहां से भी पाच्वाब का लिखा हुआ है वरगा अनुपाद यानिकी class ratio को ले करके अब यह क्या होता है इसको एक बार देख लेते हैं वरगा अनुपाद किसी अनुपाद के प्रतेग पदों के वरगों से बना जो अनुपाद होता है वो आपका वरगा अनुपाद कहलाता है आधा अनुपाद क्या था आपने उसका वर्ग मूल से जो अनुपाद था और यहाँ पर क्या है प्रतिक पदो के वर्गों से अनुपाद 4 इस्टो 5 मैंने ले लिया इसका वर्ग कर दीजी आप 4 जोग 16 25 बिलकुल उल्टा किसका आधानुपाद का वर्ग अनुपाद किसका उल्टा होगा आधानुपाद का ठीक है तो आपने देखा 16 25 दिया होता तो आप उसको क्या लिख देते हैं 4 इस्टो 25 अभी तो हम पढ़के आए हैं उपर ही ठीक है वर्ग अनुपाद उम्मीद करते हैं समझ में आयोगा 13 अनुपाद क्या होता है यहाँ पर देख लेते हैं आतला गलग संधी विछेट कर लिजी आप इसको विग्रह कर दीजीए ट्रप्लिकेट रेशियो कहलाता है जैसे 2 इस्टो 3 का माल लिजे तेहरा अनुपाद दिकालना है तो मैंने बोला घन तो 2 का घन कितना हैगा 2 दूनी 4 दूनी 8 भई ऐसे तो निकाल तो घन मत तब 3 बार गुला कर दीजे 8 हैगा आप 3 का घन निकाल लिजे 3 गुले 3 गुले 3 27 वही यहाँ पर लिखा हुआ है 8 इस्टू 27 यानि 8 अनुपाद 27 का अनुपाद देखने को मिलेगा जिस प्रकार से आधा अनुपाद और आपका क्यों सथा जी हाँ आधा अनुपाद और वर्गा अनुपाद वसी प्रकार से तेहरा अनुपाद और तिहाई अनुपाद आपके एक दूसरे के जो है आपोजिट होते हैं उल्टे में देखने को मिलते है यहाँ पर किसी अनुपात के प्रतिक पद के घनमूलों से बना जो अनुपात होता है मालीजे 64 और 25 दिया हुआ है तो 64 का घनमूल निकालेंगे किता हैगा आपका 4 तो कि 4 गुड़े 4 गुड़े 4 4 चोग 16 चोग 64 हो जाएगा और 125 के निकालेंगे तो 5 इंटो 5 इंटो 5 25 पंचे 125 होता है ठीक है यह आपका 4 इस्टो 5 आंसर निकल करके सामने आ जाएगा आपकी उम्मीद करते हैं आपको प्रतिक विंदू बहुत अच्छे से समझ में आ रहे होंगे जो मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ समानुपात प्रपोर्शन के अगर बात कर लिजा है आप लोग अच्छी तरीके से प्रपोर्शन के बारे में पढ़के आये हो पूरी तरीके से क्वेस्टन्स भी किये हो आप जो है लगभग 5-6 सवाल थे और भी क्वेस्टन्स आगे मिलेंगे हम सबको लेकर कि जब चैप्टर खतम होगा तो एक अठी भी बात करेंगे फिर से एक बार देख लेते हैं समानुपात यह नहीं प्रपोर्शन कि यदि दो अनुपात परस पर समान हो दो अनुपात परस पर समान हो यहां पर A to B is equal to C to D यह मैंने बोल दिया समान है और आप लोगों को मैंने बोला था इस साइन का मतलब ही यह होता है आप डबल जो कुलन लगाते हो ना इसका मतलब जेम है आपका ठीक है होपसु कि आप लोगों को पता होगा ठीक है तो यहां पर किसी ने पूछा था एक सवाल में कि सर यह equal to वाला यह कैसे हो गया क्योंकि वहां पर उसने बोला है कि आप समान उपाती sign लगा करके बताईए एक सवाल था पिछले वाले उसमें ठीक है वाकि एक्वल तो होता ही है वो तो A is to B is equal to C is to D यहां A B C D क्या है परस पर समान उपाती कहलाते हैं देहन दीजिएगा इसमें A divided by is equal to C divided by D याप ऐसे भी लिख सकते हो आप उनको ऐसे भी लिख सकते हो इसमें आपको कोई problem नहीं होई होगी यहां आप ऐसे लिख लीजिए A अनुपात B यहां पर double O और यहां पर क्या है C अनुपात D आप यह भी लिख दीजिए यह भी सही है आपका जो है ठीक है उमीद करते हैं आपको यहां से भी चीजिए अभी समझ में आ रहे होंगी यह color थोड़ा ठीक है चलिए आगे बात कर लेते हैं इसमें एक आपका इसमें लिखा हुआ है वितता नुपात यहां यह है नवा और अंतिम प्रकार जो है वितता नुपात यानि कि continue proportion इसको देख लेते हैं क्या होता है यह तीन राशियां इस प्रकार हों कि पहली राशी अनुपात दूसरी राशी मैं यहां पर पढ़ रहा हूँ पहली राशी अनुपात दूसरी राशी एकवल टू दूसरी राशी अनुपात तीसरी राशी हो तीनों में वितता नुपात यानि की continue proportion देखने को मिलता है वो का से देख लीजी मैंने बोला एक राशी कोई मालीजी आपकी A है दूसरी राशी उसकी B है ठीक है और यहाँ पर भी अगर B है और यहाँ पर भी अगर C है यह वितता नुपात होता है continue ratio होता है क्योंकि A के बाद B आया B के बाद फिट सी हाँ पर B B के बाद फिट सी हाया ठीक है तो आप इसको कैसे लिख सकते हो A upon B is equal to B upon C तिरिया गुणा कर लेंगे तो किता आएगा आपका यह B square equal to A C वही तो लिखा हुआ है हाँ पर देखिए B square equal to A C लिखा है और इसको आप क्या लिख सकते हो B is equal to root A C हो जाएगा क्या हो जाएगा root A C यह क्या हो जाएगा B is equal to root A C आजाएगा और यह आपका क्या बता रहा होता है एक B की value को आप जब निकाल रहे होते हैं और यहाँ पर B क्या है एक मध्यानुपाती है पहला अनुपात आपका क्या है A और जो तीसरा अनुपात है और क्या है C है जाकि मध्यानुपाती क्या है B है दोस्तों उमीद करते हैं इतनी चीज़ें आपको जो है अनुपात के प्रकार में समझ में आई होगी कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं रहा होगा जो आपको समझ में आया हो फिर भी कुछ अगर स्किप किया हो तो एक बार कॉमेंट में पूछ लिजेगा इसके बाद आपके जो क्वेशन्स होते हैं जो नुमेरिकल से उनको लेकर के हम बात करेंगे जिन्होंने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है प्लीज इलेक्टरॉनिक स्टडी चैनल को सबस्क्राइब आप जरूर कर लो रेड बेल आइकन को भी दबाना बिल्कुल से ना बूलिएगा